हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब अच्छे होंगे। सो हम अपने फेस पे तो इतना ज्यादा ध्यान देते हैं, इतने सारी क्रीम यूज करते हैं, इतने सारे मॉइस्चराइजर, स्क्रब और ना जाने क्या क्या यूज करते हैं, बट हम फेस के एक छोटे से पार्ट को बिल्कुल मिस कर देते हैं जो कि हमारे lips. और जब हम उनकी केयर नहीं करते तो वो हो जाते हैं बिल्कुल डल, ड्राई, डैमेज और कईयों के lips में से तो ब्लीडिंग भी होने लगती है। तो उनको जरूरत है हमें ठीक करने की, जिसके लिए मैं आपके लिए लेकर आई हूँ आज lip care routine, जो कि आपको वीक में टू टाइम्स फॉलो करना है और ज्यादा से ज्यादा आप थ्री टाइम इसको वीक में फॉलो कर सकते हैं, जिससे कि आपके lips प्लम्पी बनेंगे, जितनी भी डिहाइड्रेशन होगी, जितने भी डल होंगे वो ठीक हो जाएंगे और आपके जो lips का कलर है जो कि डार्क हो गया था वो भी वापस आ जाएगा। तो ये जो lip care routine है ये बॉयज और गर्ल्स दोनों फॉलो कर सकते हैं बहुत आराम से। तो ये चीज आप बिल्कुल ध्यान में रखें कि ये नहीं है कि सिर्फ गर्ल्स के लिए है, ये बॉयज और गर्ल्स दोनों बहुत आराम से फॉलो कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि हमारे जो lips है वो इतने डल ड्राई क्यों हो जाते हैं। तो जो इसका फर्स्ट रीजन है वो है डिहाइड्रेशन। हमें एक दिन में तीन से चार लीटर पानी पीना चाहिए। अगर हम पानी नहीं पीते तो हमारी बॉडी डिहाइड्रेटेड हो जाती है और साथ साथ हमारे जो lips है वो भी डिहाइड्रेटेड हो जाते हैं, जिसकी वजह से जो भी सारा लिप का मॉइस्चर होता है वो लूज हो जाता है। इसकी वजह से हमारे जो lips है वो बहुत ज्यादा डल और ड्राई हो जाते हैं। और जो सेकेंड रीजन है वो है स्मोकिंग। बॉयज और गर्ल्स आज के टाइम पे बहुत ज्यादा स्मोकिंग करते हैं, जिसकी वजह से हमारे जो lips है वहां पे ब्लड सर्कुलेशन प्रॉपरली नहीं हो पाता है, जिसकी वजह से हमारे lips जो है अपना जो नेचुरल कलर है वो भी खो जाते हैं और बहुत ज्यादा डल और फ्लेकी बन जाते हैं। और जो थर्ड रीजन है वो है सन डैमेज। हम अपनी स्किन को प्रोटेक्ट करने के लिए तो सनस्क्रीन यूज कर लेते हैं फेस पे और बॉडी पे, बट हम अपने lips पे कुछ भी यूज नहीं करते उसकी केयर करने के लिए। तो हमें ऐसे lip balm use करने चाहिए जिसके अंदर होता है spf. और मैं ऐसे lip balm का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, तो आप वहां पे जरूर चेक करें spf वाले lip balm कौन कौन से होते हैं और वहां से आप बहुत इजीली परचेज कर सकते हैं। और जो फोर्थ थिंग है वो है अगर हम एक्सेसिव में टी और कॉफी इंटेक करते हैं उसकी वजह से हमारे lips का कलर बहुत ज्यादा डार्क हो जाता है। और वैसे भी जब हम कॉफी या टी को बहुत ज्यादा पीते हैं तो उसकी वजह से हमारी बॉडी में डिहाइड्रेशन होती है, जिसकी वजह से हमारे lips भी बहुत ज्यादा ड्राई और डैमेज हो जाते हैं। तो हमें अवॉइड करना चाहिए ज्यादा कॉफी का इंटेक करना या फिर टी का इंटेक करना। और जो फिफ्थ थिंग है वो है लिकिंग और बाइटिंग करना। अगर हम अपने lips पे हम सलाइवा लगा लेते हैं बार बार और हमें लगता है कि हमारे जो lips है वो बहुत ज्यादा प्लम्पी बन रहे हैं और शाइनी बन रहे हैं और थोड़े से ग्लॉसी बन रहे हैं, बट वो just five to ten second की फीलिंग होती है और उसके बाद जो हमारा सलाइवा वो बहुत जल्दी इवेपोरेट हो जाता है। और जैसे ही वो इवेपोरेट होता है वो हमारे लिप का जो मॉइस्चर है वो भी सारा का सारा अपने साथ इवेपोरेट कर लेता है और वो हो जाते हैं बहुत ज्यादा डल और डैमेज। तो इसलिए हमें कभी भी अपने lips पे सलाइवा नहीं लगाना चाहिए और हमें अपने लिप की बाइटिंग भी नहीं करनी चाहिए, जिसकी वजह से जो हमारे lips हैं वो बहुत ज्यादा डल हो जाते हैं और उसकी वजह से ब्लीडिंग भी होने लगती है हमारे lips से, क्योंकि हमारे जो lips हैं वो बहुत ज्यादा सेंसिटिव पार्ट होते हैं हमारी फेस का। तो इसलिए हमें अवॉइड करनी चाहिए लिक करना और बाइट करना हमारे lips को। और इसके बाद मैं आपको बताऊंगी कि आपको वीक में कौन सी दो चीजें करनी है, जो कि है एक्सफोलिएशन। फर्स्ट आपको करनी है एक्सफोलिएशन। और
सो, सबसे पहले हमें ग्रैनुलेटेड शुगर लेनी है जो कि पिसी हुई चीनी होती है। उसके बाद हमें हनी लेना है यहाँ पे, ये वन स्पून के करीब मैंने यहाँ पे हनी ले लिया है। और उसके बाद यहाँ पे मैं रोगन बादाम शीरीं तेल ले रही हूँ और इसको बिल्कुल आपको हाफ स्पून लेना है और इसमें मिक्स कर देना है। इन सारे के सारे इंग्रेडिएंट्स को मिक्स कर देना है और ये हमारी स्क्रब रेडी हो गया है। इसको हमें अपने lips पे स्क्रब करना है with the help of toothbrush. आप कोई भी बिल्कुल क्लीन टूथब्रश ले सकते हैं और इसको हमें स्क्रब करना है अपने lips पे। और आपको बिल्कुल भी हार्शली स्क्रब नहीं करना है, बिल्कुल लाइट लाइट स्क्रब करना है आपको फाइव टू टेन मिनट्स के लिए, ताकि हमारे जो lips पे जितने भी डेड स्किन जमा हो रखी है वो सारी की सारी निकल जाए और जो भी हमारे lips का एक्चुअल कलर आ जाए।
वो है वो
उसके बाद आपको इसको टिश्यू पेपर की हेल्प से बिल्कुल क्लीन कर लेना है।
और जो सेकंड चीज आपको करनी है वो आपका मॉइस्चराइजेशन और लिप पैक बनाना है आपको, वो आपको यूज करना है अपने lips पे, जिससे कि आपका जो ओरिजिनल कलर है वो वापस आ जाएगा और आपके जो lips है वो बहुत ज्यादा प्लम्पी बनेंगे।
लिप पैक बनाने के लिए आपको एलोवेरा जेल लेना है। आप कोई भी एलोवेरा जेल ले सकते हैं। मैं यहाँ पे खादी का एलोवेरा जेल ले रही हूँ जो कि आपको हाफ टेबल स्पून लेना है। उसके बाद यहाँ पे मैं विटामिन ई का कैप्सूल डाल रही हूँ इसमें एक, इसको आपको स्क्वीज आउट करके अच्छे से निकाल देना है। और उसके बाद यहाँ पे मैं चुकंदर का जूस डाल रही हूँ। जी हाँ, बीटरूट का आपको जूस डालना है। इसको आपको अच्छे से कद्दूकस कर लेना है। उसके बाद इसको स्क्वीज़ कर लेंगे तो ये बीटरूट का हमारा जूस रेडी हो जाएगा। और इसको आपको बहुत अच्छे से मिक्स कर देना है। और आप देख सकते हैं कि इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल वाटरी है, ऐसी इसकी कंसिस्टेंसी आपको रखनी है। उसके बाद यहाँ पे मैं रोगन बादाम शीरीं तेल की थोड़ी सी ड्रॉप्स डाल रही हूँ इस मिक्सचर में और इस मिक्सचर को आपको बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना है और ये आपका लिप पैक तैयार है। इसके बाद आपको इसको lips पे लगा लेना है और आपको सो जाना है। ऐसा आपको डेली करना है फॉर बेस्ट रिजल्ट। आपको ऐसे ही लगाना है और इसको सो जाना है रात में।
सो, ये तो हमने बात कर ली कि हमें क्या क्या चीजें करनी चाहिए वीकली, जिससे कि हमारे lips जो बेटर हो जाएंगे, जो भी उनकी डार्कनेस थी वो रिमूव हो जाएगी और प्लम्पी बनेंगे। और मैंने आपको ये भी बता दिया कि किस किस चीजों की वजह से आपके lips का जो कलर है वो डार्क हो जाता है और जो भी उसकी पिगमेंटेशन है वो बहुत ज्यादा बढ़ जाती है और ड्राई और डैमेज कैसे हो जाते हैं। अब मैं यहाँ पे आपको ऐसी कुछ टिप्स और ट्रिक्स बताऊंगी जिससे कि आपका जो लिप का कलर है वो बना रहेगा। आपको ये चीजें बिल्कुल अवॉइड करनी है, जो कि है आपको अपने lips की बिल्कुल भी बाइटिंग नहीं करनी और बिल्कुल भी लिक नहीं करना है अपने lips को, उससे कि सारा का सारा जो सलाइवा होता है वो इवेपोरेट हो जाता है और हमारे lips बहुत ज्यादा डल और डैमेज हो जाते हैं और इतने ज्यादा ड्राई हो जाते हैं कि मैं आपको क्या बताऊं। और सेकंड चीज, हमें हमेशा spf वाला lip balm use करना चाहिए क्योंकि हमारे lips को भी सन प्रोटेक्शन की बहुत ज्यादा जरूरत होती है। जब हम उसको सन से प्रोटेक्ट करेंगे तो ही वो जो उनका नेचुरल कलर है वो बना रहेगा, वरना वो फिर से डार्क हो जाएंगे। इसलिए हमें जरूरत है spf वाले lip balm use करने की। और मैं ऐसे lip balm का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूं। एंड जो थर्ड थिंग है वो है कि हमें आ, एक दिन के अंदर तीन से चार लीटर पानी पीना ही पीना चाहिए, जिससे कि हमारी बॉडी हाइड्रेटेड रहती है और हमारे lips भी प्लम्पी बने रहते हैं। और सिर्फ lips के लिए ही नहीं है, हमारी स्किन के लिए भी बहुत ज्यादा अच्छा होता है हमें पानी पीना, जिससे कि हमारी स्किन बहुत ज्यादा ग्लोइंग बनती है। तो इसलिए दिन में आपको तीन से चार लीटर पानी पीना बहुत ज्यादा जरूरी है। इस चीज को बिल्कुल भी स्किप ना करें क्योंकि ये बहुत ज्यादा जरूरी है आपको हाइड्रेट रखना। जब आपकी बॉडी हाइड्रेट होगी तो आपके lips भी हाइड्रेटेड रहेंगे, तो वो ऑटोमेटिकली प्लम्प और मॉइस्चराइज लगेंगे।
सो गाइज ये थे मेरे लिप केयर टिप्स और ट्रिक जिससे कि आपके lips प्लम्पी बने रहेंगे और बहुत ज्यादा डार्क जो हो रखे थे वो भी रिड्यूस हो जाएंगे और जितनी भी डल ड्राई आपके lips है वो बिल्कुल अच्छे हो जाएंगे और सॉफ्ट बनेंगे, जितनी भी पिगमेंटेशन है वो भी रिमूव हो जाएगी। तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज इसको लाइक करना, शेयर करना अपने फ्रेंड्स और फैमिली में और सब्सक्राइब करना मेरे चैनल को, ताकि मैं जब भी न्यू वीडियो अपलोड करूँ तो आपके पास सबसे पहले नोटिफिकेशन आए। Okay, bye.